एक ऐसा हाईजैकर जिसने प्लेन को hijack किया और दो लाख डॉलर की फिरौती मांगी। फिर देखते ही देखते वो पैरासूट लेकर प्लेन से बाहर कूद गया और हवा में ही गायब हो गया। जिस जगह वो कूदा, उस जगह ना तो वो शख्स मिला और ना ही उसका पैरासूट। पर आखिर वो गया कहाँ? उसे ज़मीन निगल गई या आसमान खा गया। एफबीआई और बहुत सी जाँच एजेंसियाँ इस चोर को पकड़ने के लिए पचास साल से भी ज़्यादा का समय खर्च कर चुकी है, लेकिन उन्हें अभी तक कोई सफलता नहीं मिली है। ये आज भी एक रहस्य ही बना हुआ है। चलिए जानते हैं आखिर उस प्लेन हाईजैक वाले दिन क्या हुआ था। 24 नवंबर 1971 को एक व्यक्ति काला सूट पहनकर और काला बैग लेकर जेंटलमैन की तरह अमेरिका के पोर्टलैंड एयरपोर्ट पर पहुँचता है, जिसका नाम था D.B. Cooper. और टिकट काउंटर से बोइंग 727 प्लेन की अपने लिए 20 डॉलर में पोर्टलैंड से सीएट की एक तरफा टिकट बुक कराता है। उस समय अमेरिका के एयरपोर्ट्स में ज़्यादा सुरक्षा के इंतज़ाम भी नहीं हुआ करते थे, इसलिए डैन कूपर अपने बैग को आसानी से प्लेन के अंदर ले जाने में सफल हो जाता है और अपनी सीट 18 ई पर बैठ जाता है। दो बज के पचास मिनट पर पीएसटी में प्लेन पोर्टलैंड से उड़ान भरता है और उड़ने के कुछ देर बाद कूपर अपने लिए बोरबन ड्रिंक और सोडा ऑर्डर करता है। उसके फ़्लाइट का सफ़र सिर्फ़ तीस मिनट का ही था, इसलिए ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए वो अपने प्लान में लग जाता है। डैन कूपर अपने नज़दीक खड़ी फ्लोरेंस सैपनर नाम की फ़्लाइट अटेंडेंट को पास बुलाकर उसे एक पर्ची देता है। पहले फ़्लाइट अटेंडेंट को लगता है कि कूपर उसके साथ फ्लर्ट कर रहा है, इसलिए वो उस पर्ची को अपने पर्स में डाल देती है। लेकिन फिर कूपर उसकी तरफ़ झुककर धीरे से उसे वो पर्ची पढ़ने के लिए कहता है। उस पर्ची में लिखा था कि उसके पास बैग में बम है और अटेंडेंट को उसके पास बैठने को कहा गया था। इसके बाद अटेंडेंट घबराकर उसके पास बैठ जाती है और कूपर को बम दिखाने को कहती है। तो कूपर अपना बैग थोड़ा सा खोलकर उसे बम दिखाता है और अपनी मांग उसके सामने रखता है और कहता है कि उसे दो लाख डॉलर और चार पैरासूट चाहिए, नहीं तो वो प्लेन को बम से उड़ा देगा और अगर उसकी मांगे मान ली जाती है तो वो सभी यात्रियों को सुरक्षित जाने देगा। शेपनर डैन कूपर की मांगों को लेकर वो पीठ में बैठे पायलट के पास पहुँचती है और पायलट कूपर की सभी मांगों को सिएटल के एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल तक पहुंचाता है। ये खबर एफबीआई और पुलिस तक पहुँच जाती है और उन सभी को पता लग चुका था कि प्लेन हाईजैक हो चुका है। एयर होस्टेस जब वापस अपने प्लेन में जाती है तो देखती है कि डैन कूपर काला चश्मा लगाकर बिल्कुल आराम से बैठा है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, और अपना ड्रिंक पी रहा था और वो बिल्कुल भी डरा हुआ नहीं था। इसी वजह से प्लेन में मौजूद सभी यात्रियों को भनक तक नहीं थी कि प्लेन हाईजैक हुआ है। उधर यात्रियों की जान बचाने के लिए एफबीआई द्वारा डैन कूपर की सब मांगों को मान लिया जाता है और वो चालाकी दिखाते हुए पूरे दो लाख डॉलर को बीस डॉलर के नोट से भरते हैं ताकि बैग ज़्यादा भारी हो सके और सभी नोटों के सीरियल नंबर भी नोट किए जाते हैं ताकि बाद में कूपर को पकड़ने में आसानी हो सके। पाँच बज के उनतालीस मिनट पर पीएसटी में प्लेन सिएटल के एयरपोर्ट पर लैंड करता है और कूपर की मांग के पैराशूट और पैसे मिलने के बाद वो अपने वादे के मुताबिक सभी 36 यात्रियों को प्लेन से सुरक्षित उतरने देता है। उस प्लेन में दो पायलट, एक फ्लाइट इंजीनियर और एक फ्लाइट अटेंडेंट को रहने के लिए कहता है और प्लेन मैक्सिको के लिए फिर उड़ान भरता है और एफबीआई चालाकी से दो अमेरिकी जासूसी जहाजों को प्लेन के पीछे लगा देती है। उड़ान के दौरान पायलट बताता है कि प्लेन में मैक्सिको पहुँचने जितना ईंधन नहीं है तो कूपर उसे प्लेन को रेनो नेवाडा की तरफ़ ले जाने को कहता है और प्लेन को दस हज़ार फीट की ऊंचाई में एक सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ाने को कहता है। कूपर एयर स्टेयर कैसे खुलता है, इसके बारे में फ़्लाइट अटेंडेंट से पूछता है और फिर उसे भी कॉकपिट पर बाकी लोगों के साथ रहने और दरवाज़ा अंदर से बंद करने को कहता है। आठ बजे के करीब एयर स्टेयर खुलने की वजह से कॉकपिट में वार्निंग लाइट जलने लगती है और डैन कूपर पैसे और पैराशूट लेकर जहाज़ से कूद जाता है और हमेशा के लिए गायब हो जाता है। दस बज के पंद्रह मिनट में खुले एयर स्टेयर के साथ बोइंग 727 प्लेन रेनो एयरपोर्ट पर लैंड करती है और प्लेन को पुलिस और एफबीआई एजेंट द्वारा चारों तरफ़ से घेर लिया जाता है। लेकिन कुछ ही देर में उन्हें पता चलता है कि डैन कूपर भाग चुका है। इसके बाद प्लेन की छानबीन की जाती है, जिसमें से कूपर के टाई का क्लिप और उसके मंगवाए गए चार में से दो पैरासूट मिलते हैं। कूपर बाकी के सभी सबूत को अपने साथ ले जाता है, जिसमें उसके द्वारा फ्लाइट अटेंडेंट को दिया गया लेटर भी शामिल था। कूपर को पकड़ने के लिए एफबीआई द्वारा नोट जैक नाम से खोज शुरू की जाती है। आँखों देखे गए लोगों द्वारा कूपर का स्केच तैयार किया जाता है। लैंड किए गए इलाके के बहुत से किलोमीटर तक जंगलों और नदियों में कई महीनों तक खोज चलती है। बहुत से घरों की छानबीन भी की जाती है, लेकिन कूपर और उसके पैरासूट का कोई पता नहीं चलता। कुछ ही दिनों में डैन कूपर पूरी मीडिया में छा जाता है, लेकिन एक न्यूज़पेपर ने गलती से डैन कूपर का नाम D.b. Cooper लिख दिया था और लोगों को ये नाम ज़्यादा पसंद आने लगा। इस तरह से एक न्यूज़पेपर की गलती के कारण डैन कूपर का नाम D.b. Cooper रखा गया और वो हर जगह इसी नाम से प्रसिद्ध हो गया था। इसके बाद कूपर के भागने के तरीके से एफबीआई को लगता है कि कूपर ने किसी पैराग्लाइडिंग स्कूल से ट्रेनिंग ली होगी, इसीलिए सभी ट्रेनिंग स्कूलों में पूछताछ की जाती है और बहुत से पैराट्रूपर्स के रिकॉर्ड चेक किए जाते हैं, लेकिन वो फिर से सफल नहीं हो पाते। बहुत सी छानबीन के बाद भी जब कूपर का पता नहीं चला तो लोग मानने लगे कि लैंडिंग के दौरान कूपर की मौत हो गई होगी, पर उसके मौत का भी कोई प्रमाण नहीं मिल सका, क्योंकि ना कूपर की लाश कभी मिली, ना पैसे का बैग और ना ही पैरासूट कभी मिल पाया।